Good evening students, welcome to Radisson Roots online classes from Radisson the School Jewar. I am Neetu Sharma, class teacher of second. Here is your maths subject. Yesterday we have completed drill first in mental maths, यानी मेंटल मैथ्स में आपका ड्रिल जो फर्स्ट था वो कंप्लीट हो चुका था। और आज हम करेंगे मैथ्स में रिवीजन चैप्टर वन का, चैप्टर नंबर वन का आज हम क्या करेंगे, रिवीजन करेंगे। उसके कुछ टॉपिक्स हैं जिनका हम कुछ रिवीजन करेंगे और उसके बाद आपका एक छोटा सा मैंने टेस्ट बनाया है जिसको आपको अपने आप से करना होगा। ओके, सबसे पहले हम करते हैं रिवीजन। देखिए सब्जेक्ट मैथ्स, यानी मैथ्स में हम क्या करेंगे, रिवीजन। रिवीजन करेंगे जो टॉपिक हमने चैप्टर नंबर वन में पढ़ लिए हैं। ठीक है, सबसे पहले क्या था हमारा, राइट द मिसिंग न्यूमरल्स, यानी आपको नंबर दिए होंगे उनमें से क्या होंगे, कुछ नंबर जैसे मिसिंग होंगे तो उनको क्या करना है, आपको नंबर्स को मिस नंबर को लिखना है। जैसे आपको कोई नंबर दिया हुआ है thirty, thirty one, thirty three, thirty five, thirty seven, इस तरह से क्या है, कुछ नंबर दिए हुए तो ये क्या है, इसमें कुछ नंबर मिसिंग है जिनको आपको कंप्लीट करना है। ये क्या है थर्टी, ये क्या है थर्टी वन, तो यहाँ पे क्या आएगा, और ये क्या है थर्टी थ्री, यानी थर्टी वन थर्टी, इसका मतलब क्या मिस है इसमें thirty two, thirty three, thirty three के बाद thirty four, thirty five, thirty six and thirty seven. इस तरह से हमने इसको क्या कर दिया, जो हमारे नंबर जो इसमें मिसिंग थे इनको क्या कर दिया हमने, कंप्लीट कर दिया। देन उसके बाद देखिए नेक्स्ट एग्जाम्पल देखिए ट्वेंटी फाइव, यहाँ पे ब्लैंक्स है थर्टी फाइव, फिर आपका ब्लैंक्स है फोर्टी फाइव, फिर ब्लैंक्स है, फिर आपका फिफ्टी। तो देखिए ये ट्वेंटी फाइव है, ये थर्टी फाइव है, ये फोर्टी फाइव है, ये फिफ्टी है। तो इससे देखने से हमें क्या पता चला, इसमें फाइव फाइव का क्या है, इसमें फाइव का ऐड हो रहा है, यानी ट्वेंटी फाइव में अगर फाइव ऐड करेंगे तो क्या हो जाएगा हमारा thirty, thirty, thirty five, thirty five में फोर ऐड करेंगे, फाइव ऐड करेंगे तो क्या हो जाएगा हमारा फोर्टी। ठीक है, twenty five plus five thirty, thirty five, thirty five, forty, forty five and यहाँ पे क्या आ जाएगा आपका फिफ्टी एंड फिफ्टी फाइव। ये क्या है आपका फिफ्टी फाइव। इस तरह से हमने इसको क्या कर दिया, फाइव फाइव के डिफरेंस से कर दिया। तो इस तरह से हमने क्या कर दिया, सीरीज को कंप्लीट कर दिया। अगर इसी तरह से आपको नेक्स्ट एग्जांपल देखिए, इसी में twenty one blank twenty seven, फिर यहाँ पे आपको स्पेस दे दिया है थर्टी थ्री, स्पेस दे दिया है यहाँ पे थर्टी नाइन। इस तरह से देखिए अब ये ट्वेंटी वन है और ये ट्वेंटी सेवन है, ये थर्टी थ्री है, तो इसका मतलब इसमें कितने का डिफरेंस होगा, ट्वेंटी वन, ट्वेंटी वन में हम कितना ऐड करें, थ्री ऐड करें तो क्या हो जाएगा हमारा ट्वेंटी फोर, ट्वेंटी फोर में थ्री ऐड करें तो क्या हो जाएगा हमारा ट्वेंटी सेवन, ट्वेंटी सेवन में थ्री ऐड करें तो क्या हो जाएगा हमारा थर्टी, थर्टी में थ्री ऐड करें तो थर्टी थ्री, थर्टी थ्री में अगर हम थ्री ऐड करेंगे तो क्या हो जाएगा हमारा थर्टी सिक्स, थर्टी सिक्स में थ्री ऐड करेंगे तो कितना हो जाएगा हमारा थर्टी नाइन। इस तरह से ये आपका कंप्लीट हो गया।
नेक्स्ट देखिए नंबर्स नेम। नंबर्स नेम में क्या लिखते हैं? अगर आपको कोई नंबर्स नेम, नंबर्स नेम इसमें क्या करता है, कोई भी डिजिट दे दिया आपको, ट्वेंटी सिक्स दे दिया, तो इसको क्या लिखना है, नंबर में लिखना है। तो क्या लिखोगे आप, T W E N T Y twenty six. इसी तरह से अगर आपको दे दिया ये टू हंड्रेड सिक्सटीन, तो क्या लिखोगे आप, टू हंड्रेड हंड्रेड क्या जाएगा आपका sixteen, S I X T double E N sixteen. तो ये क्या हो गया आपका नंबर नेम्स। इसी में एक और आता है ये तो नंबर नेम। अब हमको क्या है, राइट इन न्यूमरल्स, यानी दिया हुआ है हमें two hundred and two hundred two hundred fifty fifty five. तो इसको क्या लिखना है, हमें डिजिट में लिखना है। तो क्या लिखोगे, टू हंड्रेड, तो आप क्या लिखोगे, टू हंड्रेड फिफ्टी फाइव, इस तरह से हो गया। इसी तरह से नेक्स्ट देखिए, अगर आपको दिया हुआ है six hundred, six hundred sixty six, sixty six ये दिया हुआ है आपको। अब इसमें आपको क्या करना है, डिजिट में लिखना है इसको, तो आपको पता ही है सिक्स हंड्रेड कैसे लिखेंगे, सिक्स हंड्रेड सिक्सटी सिक्स यानी वन टेंस एंड हंड्रेड, इस तरह से हो गया। ये आपका कंप्लीट हो जाएगा। अगर नंबर नेम में लिखवा रहा है तो नंबर नेम, अगर न्यूमेरल्स में करा रहा है तो इस तरह से हम लिख देंगे। Then उसके बाद कोई क्वेश्चन है जैसे कि in circle the greatest number in each row, यानी आपको कुछ डिजिट दी हुई है जैसे कि sixty six, eighty nine, seventy six, forty nine, ये आपको रो दिया हुआ है। इस रो में अगर आपसे पूछा जाए इसमें जो भी ग्रेटेस्ट डिजिट है यानी ग्रेटेस्ट नंबर है उस पर क्या करना है, आपको सर्कल करना है। तो देखिए सिक्सटी सिक्स है, ये एट्टी नाइन है, ये सेवेंटी सिक्स है, ये फोर्टी नाइन है, तो इन सब में ग्रेटेस्ट नंबर कौन सा होगा, तो सिक्सटी सिक्स उससे क्या है eighty nine, seventy six, forty nine. तो इसमें आपको देखना है सबसे बड़ा डिजिट कौन सा है। पहले आप क्या देखोगे, वन, इसको देखोगे टेंस प्लेस को, सबसे बड़ा टेंस प्लेस में क्या है, एट है, तो ये क्या हो जाएगा हमारा, इसको हमने सर्कल कर लिया, कर दिया क्योंकि क्या है ये हमारा ग्रेटेस्ट नंबर है। इसी तरह से अगर आपको दिया हुआ है six hundred fifteen, four hundred twenty five, three hundred fifteen and six hundred one, इसमें से आपको पूछा जाए कि इसमें से ग्रेटेस्ट नंबर कौन सा है आपका, तो सबसे पहले आप क्या लिखोगे, देखोगे हंड्रेड प्लेस पर देखोगे डिजिट को, तो सबसे बड़ी हंड्रेड प्लेस पर हमारी टू नंबर्स में हमारी डिजिट सेम आ रही है। फिर क्या देखेंगे हम, सेकंड नंबर पे देखेंगे। सेकंड नंबर पे क्या है, टेंस प्लेस पर देखेंगे तो टेंस प्लेस पर यहाँ पर हमारा वन है, यहाँ जीरो, तो इसका मतलब क्या हो गया हमारा सिक्स हंड्रेड फिफ्टीन क्या है हमारा ग्रेटेस्ट नंबर है। इस तरह से हमने इसको क्या कर दिया, सर्कल कर दिया। नेक्स्ट इस तरह से ये हो गया, नंबर्स नेम आ गया आपको, मिसिंग नंबर न्यूमरस में लिखना। अब ये हो गया हमारा ग्रेटेस्ट एंड इसी तरह से अगर स्मॉलेस्ट नंबर पूछे इसमें तो फोर्टी नाइन स्मॉलेस्ट नंबर हो जाएगा हमारा। इसमें स्मॉलेस्ट नंबर पूछे तो थ्री हंड्रेड फिफ्टीन हमारा क्या हो जाएगा, स्मॉलेस्ट नंबर। अगर आपसे बोला जाए कि असेंडिंग में लिखिए और डिसेंडिंग ऑर्डर, यानी असेंडिंग और डिसेंडिंग ऑर्डर, मैंने आपको असेंडिंग ऑर्डर बताया था। असेंडिंग मीन्स बढ़ता हुआ क्रम, यानी असेंडिंग मीन्स होता है स्मॉलेस्ट टू ग्रेटेस्ट, और डिसेंडिंग ऑर्डर क्या होता है, ग्रेटेस्ट टू स्मॉलेस्ट। आपको डिजिट दी हुई है sixteen, eighteen, nineteen, twenty and fifteen. इसको आपको असेंडिंग ऑर्डर में लिखना है। तो असेंडिंग में क्या लिखेंगे हम, स्मॉलेस्ट टू ग्रेटेस्ट। सबसे स्मॉल क्या है हमारा, फिफ्टीन, असेंडिंग ऑर्डर में लिखना है आपको, ठीक है, फिफ्टीन, फिर क्या आएगा आपका सिक्सटीन, एटीन, नाइनटीन, ट्वेंटी। इन्हीं डिजिट को अगर हम बोलें आपको डिसेंडिंग ऑर्डर में लिखना, तो डिसेंडिंग का मतलब क्या होता है, ग्रेटेस्ट टू स्मॉलेस्ट। तो इसका हम क्या करेंगे, इसका अपोजिट हो जाएगा twenty, nineteen, eighteen, sixteen and fifteen. तो इस तरह से क्या असेंडिंग मीन्स बढ़ता हुआ क्रम और डिसेंडिंग मीन्स घटता हुआ क्रम, ठीक है। डिसेंडिंग में क्या करेंगे हम, सबसे बड़ी डिजिट लिखेंगे, फिर उससे छोटी, फिर उससे छोटी, फिर उससे छोटी। इस तरह से हमने क्या कर देंगे इसको। देखिए असेंडिंग और डिसेंडिंग का एक और एग्जाम्पल लेते हैं हम। Two hundred nineteen, one hundred twenty, five hundred twenty five, five hundred twenty five, next है आपका सेवन हंड्रेड नाइनटीन। इस तरह से अब इसे हम किसमें लिखना है, हमें डिसेंडिंग ऑर्डर में लिखना है। किसमें लिखना है, डिसेंडिंग, ठीक है, डिसेंडिंग ऑर्डर में लिखना है। तो डिसेंडिंग ऑर्डर में क्या करेंगे हम, सबसे ग्रेटेस्ट नंबर कौन सा है इसमें से, सेवन हंड्रेड नाइनटीन, उससे small five hundred twenty five, उससे स्मॉल टू हंड्रेड नाइनटीन, उससे स्मॉल क्या हो जाएगा हमारा ट्वेंटी। सबसे बड़ा, उससे छोटा, उससे छोटा, then सबसे छोटा। इस तरह से ये हमारा क्या हो जाएगा, डिसेंडिंग ऑर्डर, यानी घटता हुआ क्रम, ग्रेटेस्ट टू स्मॉलेस्ट। उसके बाद आपका है जैसे कि आफ्टर बिफोर, आपसे बोला जाए नाइनटीन, नाइनटीन से जो नेक्स्ट यानी आफ्टर क्या होगा, तो आफ्टर मीन्स होता है उसके बाद, यानी उसमें ऐड करना होता है। तो नाइनटीन के आफ्टर क्या आएगा, ट्वेंटी, यही आएगा, नाइनटीन में प्लस वन कर देंगे तो ट्वेंटी आ जाए। अगर इसी में आपसे पूछा जाए नाइनटीन, नाइनटीन से बिफोर यानी इससे पहले क्या आएगा, तो क्या आएगा आपका एटीन, ठीक है। इसमें क्या पूछा जाता है, वर्ड्स कम्स आफ्टर बिफोर, इस तरह से, यानी नाइनटीन के आफ्टर क्या है ट्वेंटी, और नाइनटीन के बिफोर क्या है एटीन। अगर यही इसी में आपसे पूछा जाए एटीन और ट्वेंटी, What is between, यानी इन नंबर्स के बिटवीन में क्या आएगा। तो ये 18 है, ये 20 है, तो उनके बिटवीन यानी बीच में क्या आएगा आपका 19, 18, 19 एंड 20। इसी तरह से what is the number in between, यानी कुछ नंबर दिया हुआ है आपको, जैसे 679, 681, 679 और ये 681, इनके बीच में क्या आएगा। तो आपको पता होना चाहिए इनके बीच में क्या आएगा। 79 के बाद क्या आता है, 80। तो इस तरह से इनके क्या हो गया, इनके बीच में ये नंबर आ गया। तो अभी आज आपने जो रिवीजन किया है वो किसका किया है, मिसिंग नंबर, नंबर नेम्स जो डिजिट में लिखते हैं, न्यूमरल्स, आपका ascending order, descending order, greatest number और smallest number, then after, before, before and between. इस तरह से आपका ये जो इसी पर बेस्ड मैंने आपका एक छोटा सा टेस्ट तैयार किया है जो आप बच्चों को करना होगा और किसी से भी आपको हेल्प नहीं लेनी है, आपको खुद से करना होगा। सबसे पहले आप अपनी वीडियो को अच्छे से देखना, देन उसके बाद उस पेपर को, यानी जो टेस्ट पेपर मैंने तैयार किया उसको सॉल्व करने बैठना। तो उससे आपको क्या होगी, बहुत हेल्प मिलेगी। देन और किसी अपने पेरेंट्स की हेल्प आपको लेनी नहीं है, क्योंकि ये आप खुद अपना क्या कर रहे हो, अपना इवेल्युएशन कर रहे हो, यानी अपना मूल्यांकन खुद से कर रहे हो आप। तो इसलिए आपको वो टेस्ट अच्छे से करना होगा। कुछ समझ में नहीं आना आता है तो पूछ सकते हो मेरे से, ठीक है, कि कोई क्वेश्चन समझ में। इस तरह से मैंने आपका एक छोटा सा टेस्ट तैयार किया हुआ है 10 मार्क्स का, ठीक है। ये टेस्ट आपको कंप्लीट करना है। Okay, thank you.